जब से दिल्ली में aam aadmi party की सरकार बनी है तब से दिल्ली में पावर कट लगने बंद हो चुके हैं। जहां एक तरफ दिल्ली में लोगों को बिजली चौबीस घंटे मिलती है, वहीं दो सौ यूनिट बिजली मुफ्त भी मिलती है। और दो सौ से चार सौ यूनिट तक अगर आप बिजली का इस्तेमाल करते हैं तो बिजली का जो दाम है वो आधा होता है। चार सौ यूनिट के बाद आपको पूरा भुगतान करना पड़ता है। यानी मिडिल क्लास और लो मिडिल क्लास जो अपना जीवन यापन कर रहे हैं और बिजली सीमित चला रहे हैं, उनके घर के बिजली के बिल जीरो आती हैं और चौबीस घंटे बिजली आती है। ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं कह रही हूँ क्योंकि बड़े बड़े दावे सरकार कर रही है, बल्कि ऐसी बातें कागजों में भी हैं। ये दिल्ली सरकार की तरफ से के मतलब दिल्ली में रहने वाले लोग हैं और जो सरकार ने दो सौ यूनिट बिजली फ्री की बात कही है उसका ये प्रमाण है। देखिए इक्कीस दस दो हज़ार चौबीस तक ये बिल आपको पे करना है, जिसकी ड्यू डेट यहाँ पर लिखी हुई है, यानी इक्कीस नवंबर तक इसको इस बिल को आपको पे करना है। और यहाँ पे अगर आप देखिए तो सब कुछ लिखा हुआ है कि नाम इनका क्या है, एड्रेस इनका क्या है और तारीख इसमें यहाँ पे मेंशन की गई। और अगर बात कर लें बिल का भुगतान तो यहाँ पे अगर आप देखें तो दस रुपए खाली बिल का भुगतान करना है, यानी इनको दस रुपए का बिल भरना है, वो भी इक्कीस तारीख तक भरना है। किसी ने कभी सोचा था कि राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में अगर बिल आएगा तो दस रुपए आएगा? किसी ने सोचा था कि अगर हम दो सौ यूनिट बिजली का प्रयोग कर रहे हैं तो हमारा बिजली का बिल दस रुपए भी नहीं बल्कि जीरो आएगा? हालांकि कई ऐसे राज्य हैं जहां पे बिजली के बिल काफ़ी ज़्यादा अमाउंट के आते हैं, जिन्हें भरने से पहले लोग आने वाले महीने में बिजली का क्या कुछ इस्तेमाल करें उस पर ज़रूर विचार करते हैं। कुछ लोग यहाँ पर एक एक करके इन लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये दिल्ली सरकार की चौबीस घंटे बिजली और दो सौ यूनिट मुफ्त बिजली के बारे में क्या कहना चाहेंगे। ये आप ही के घर का बिल है?
हाँ जी।
ये किसके नाम पे बिल आता है आपका?
ये चेतराम के नाम पे, चेतराम, मिस्टर चेतराम।
हाँ, चेतराम के नाम पे बिल आता है। दस रुपए का बिल
हम्म दस रुपए का है।
सोचा था कभी?
नहीं अब, लेकिन अब तो आ रहा है।
दस रुपए तो लोग कुरकुरे और चिप्स में खत्म कर देते हैं और दस रुपए बिल दे के आप महीने भर का अपना बिल भर रही हैं।
हाँ हाँ हाँ, दस रुपए का है। अब तो फ्री आएगा छः महीने।
छह महीने फ्री आएगा, क्यों?
हम्म नहीं आता ना, जीरो बिल आएगा।
जीरो बिल आता है। और छह महीने इस्तेमाल क्या करती हैं आप
सब कुछ,
सब कुछ में?
फ्रिज, टीवी, वॉशिंग मशीन और सारी लाइटें।
हाँ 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 हाँ, मतलब फ्रिज, टीवी, मशीन, लाइटें, प्रेस भी, प्रेस भी, प्रेस और कभी कभी पंखा भी, कभी कभी पंखा भी, गीजर भी।
हाँ, प्रेस भी। हाँ, कभी कभी पंखा भी, गीजर भी। हाँ
ये सारा इस्तेमाल करने के बाद दस रुपए भी नहीं भरती हैं?
हाँ। नहीं नहीं, बस सरकार ने कर रखा है फ्री।
नहीं भरती हैं, क्यों? सरकार ने कर रखा है फ्री।
हाँ हाँ, चौबीसों घंटे।
और बिजली कितनी घंटे आती है? चौबीस घंटे। कभी सोचा था आपने कि दिल्ली में रहेंगे और चौबीस घंटे बिल बिजली आएगी, दस रुपए या फिर छह महीने जीरो बिजली भरेंगे?
केजरीवाल की सरकार है ना, aam aadmi party की सरकार है, इसलिए।
हाँ हाँ, जो सोचा नहीं वो भी किया।
हाँ वही किया।
चाहती हैं कि आगे भी कायम रहे?
हाँ बिल्कुल रहेगी, बिल्कुल रहेगी।
हाँ, कायम रहेगी।
हाँ बिल्कुल रहेगी।
आप चाहती हैं या पूरा भरोसा है?
सब चाहते हैं, सब चाहते हैं, सब चाहते हैं।
सब चाहते हैं। चलिए, ये आप अपना दस रुपए का बिल पकड़ लीजिए और सरकार के लिए क्या कहेंगे इस बिजली को लेकर के?
कहेंगे अच्छी सरकार है, यही सरकार आनी चाहिए।
यही सरकार आनी चाहिए, यही आनी चाहिए।
यही आनी चाहिए।
हाँ बिल्कुल।
हाँ जी, यही आनी चाहिए।
चलिए, आपसे अगर बात करें तो बिजली की जो आती है कितने घंटे आती है, कितने घंटे नहीं?
चौबीस घंटे बराबर बराबर।
चौबीस घंटे आती है, बराबर आती है। और बिजली का बिल?
बिजली का बिल तो देखो, वो फ्रिज है, दो दो, हाँ जी, दो दो फ्रिज भी चलते हैं, और वो ए सी भी लगी हुई है हमारा, प्रेस, मतलब सभी कुछ है, दूरा दूरा है मेरे घर में सारा।
हाँ,
लेकिन बिजली का बिल तो देखो जो यूज करते तो हज़ार भी आ जा।
लेकिन बाकी और राज्यों की तुलना में कम है या ज्यादा?
देखो वैसे तो पहले से तो कम ही है फिर भी।
कम आता है।
हाँ जी, सर्दी में तो और भी कम आएगा, अब गीजर बंद हो जाएंगे,
सर्दियों में कितना आता है? हाँ, सर्दी में जीरो आता है या कम आता है?
बंद हो जाएंगे। इतने जीरो तो नहीं आता, लेकिन उसके ऊपर है ना सारी चलाने के।
चलाने के ऊपर है।
हाँ,
किसने किया ये सब चीजें? कभी सोचा था आपने ऐसा होगा?
केजरीवाल जी ने करा, हम तो उसी से खुश है।
हाँ, कभी सोचा था आपने कि बिजली का बिल इतना कम आएगा, जीरो आएगा, चौबीस घंटे बिजली आएगी?
नहीं, बराबर चौबीस नहीं, बस हम तो ये सरकार के यही है मानिए तो यही आनी चाहिए।
कभी सोचा था? कुछ कहना है आपको सरकार के लिए? हाँ,
नाली खरंजे जो भी हैं अपने ये सब बढ़िया होने चाहिए।
सब सब यही करेंगे।
हाँ जी, बस
लाने वाले भी तो आप लोग हैं और हटाने वाले भी आप लोग हैं।
लाएंगे, अभी भी लाएंगे, लाएंगे, पक्का लाएंगे।
अभी भी लाएंगे। इतना भरोसा किस पे?
केजरीवाल जी पे बहुत कुछ किया, गरीबों की सहायता करते हैं, और क्या अच्छे बुरे में स्कूल भी बढ़िया बना रखे, अस्पताल भी बढ़िया बना रखे, इलाज भी फ्री करवा देते, और क्या चाहिए हमें।
क्या किया है केजरीवाल ने? हाँ हाँ,
बस फ्री कर रखी है।
अच्छा, बस में सफर करती हैं?
मैं बस में <laughs> देखो करती हूँ,
हाँ, तो टिकट लेती हैं या फिर पिंक टिकट से?
नहीं मैं कम, हाँ मतलब कम उससे।
पिंक टिकट से
हाँ,
मतलब काम किया है केजरीवाल ने,
अब ये सब काम ही तो है, बाकी और तो सब चमचे हैं, सब चमचे हैं बाकी तो
बाकी और ने? हाँ, केजरीवाल खुद को दिल्ली का बेटा कहते हैं, दिल्ली का लाल कहते हैं, हैं या सिर्फ कहते कहते हैं?
है ही है लाल है ही है।
हाँ
वैसे ना तो वैसे हटाने की कोशिश करते हैं, अच्छे बुरे काम में फंसा देते हैं बेचारे को, और क्या करते हैं वो वो फिर भी जीत जाते हैं, फिर भी जीत जाते हैं।
हाँ हाँ, फिर भी जीत जाते हैं। क्यों जीत जाते हैं?
उनके आप लोग भी हैं, ऊपर वाले का भी उन्हें सहारा है, आशीर्वाद है।
आप लोग हैं? क्या कह रही थी आप?
बिजली कितनी आती है? चौबीस घंटे आती है या कट लगते हैं?
घंटे नहीं जी, चौबीस घंटे आती है।
चौबीस घंटे आती है। बिल कितना आता है?
जीरो आता है।
जीरो आता है।
हाँ जी।
कभी सोची थी कि राष्ट्रीय राजधानी में रह रही हैं, बिजली चौबीस घंटे मिलेगी, बिल जीरो आएगा, कुछ भुगतान नहीं करना पड़ेगा, कभी सोची थी?
नहीं, कभी नहीं सोचा था, सपने में भी नहीं सोचा था कि इतना बिल आ जाएगा।
हाँ,
जीरो बिल आ रहा है, इससे बड़ी और क्या चीज़ चाहिए। पानी फ्री आ रहा है, बिजली फ्री है, सभी चीज़ फ्री दे रखी है सब।
सब चीज फ्री। बस में सफर, एक सेकंड है, क्या कह रही हैं आप?
ये देवता हैं एक किस्म के, ये आने भी मुश्किल है।
कौन देवता है?
यही केजरीवाल जी देवता हैं ये हमारे लिए,
अरे बहुत नीचे आइए, नीचे। आपने तो इनको बहुत बड़ा दर्जा दे दिया देवता का।
और क्या देवता ही है। जब हमें देखो गरीबों की सहायता करते तो ये देवता ही है, और क्या
हाँ, देवता फिर धरती पे कैसे प्रकट हो गए?
ऐसे हो जाते हैं,
हाँ,
जैसे पी एम अपने आप को बायोलॉजिकल नहीं कहते हैं, वो हमेशा कहते हैं कि मुझे लगता है कि मैं बायोलॉजिकल नहीं हूँ, ठीक है, और एक मतलब मैं भगवान का दूत हूँ।
ऐसे हो जाते हैं।
ऐसे ही जो लोग हैं, जितना केजरीवाल ने लोगों के लिए किया है तो, और जो उनके फेवरेट हैं वो सबके लिए फेवरेट है, तो वो उन्हें उस तरीके से भगवान मानते हैं। जैसे लोग प्रधानमंत्री मोदी जी को भगवान मानते हैं, वैसे ही केजरीवाल ने जितना लोगों के लिए किया है, अच्छा किया है, वो लोग उनको भगवान मानते हैं।
भगवान मानते हैं। आपने देवता से उनकी तुलना की है?
पक्का
हाँ,
है ही वो देवता,
पक्का।
क्या देवता वाला क्या काम किया उन्होंने?
<laughs> अरे ये अब एक बात बताओ, ये देवता नहीं तो क्या है?
सारे काम कर दिया है। और।
देखो बिजली भी, पानी भी, सब चीज़ फ्री है, सब चीज़ फ्री है ये हमारे लिए।
आ रही हूँ, पे आ रही हूँ। हाँ,
ये कुछ देने में देना नहीं है। देखो इतने तो बच्चे चलो हज़ार पाँच सौ आ भी जाता, बस में भी यात्रा है, स्कूल में भी है, फ्री है, स्कूल में भी है, तो और क्या चाहिए देवता ने?
आज तक
तो फिर क्या है ये?
देवता है।
आज तक हिस्ट्री में आज तक कोई ऐसा लीडर नहीं आया है जो पब्लिक को अपनी जेब से कुछ दे के गया है।
हाँ,
हमेशा कोई भी लीडर आया है वो लेके गया है। अगर केजरीवाल जी एक टिकट भी किसी को फ्री दे रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है ना।
अपनी जेब पर से। तुम बस में ट्रैवल करती हो?
हाँ, समटाइम जब नीड होती है तो हम बस में भी जाते हैं, हम कैब से भी जाते हैं, हम अपना ऑन कार से भी जाते हैं।
तो बस में बस में किराया नहीं लेती?
नहीं,
नहीं, ये बहुत अच्छी चीज़ है कि मतलब लेडीज़ों के लिए उन्होंने फ्री किया हुआ है, बहुत अच्छी चीज़ है। जिन जो नीडी लोग हैं, जो नीडी लोग हैं उनके लिए करना चाहिए।
जब से फ्री हुई है लेडीज और घूमने लग गई हैं ज़्यादा।
ऐसा कोई नेता नहीं हुआ आज तक कि मतलब किसी को कुछ फ्री दे के जाए। ये उनकी बहुत अच्छी बात लगती है।
इसीलिए शायद उनकी तुलना देवता से हो रही है।
हाँ जी,
देवता से हो रही है, ठीक है, लोगों को लगता है देवता, ठीक है, जिनके लिए उन्होंने किया है, लेकिन
तुम्हारे लिए किया है? तुम्हें लगता है कि उन्होंने किया है?
हाँ मेरे लिए भी किया है, क्योंकि जब भी यहाँ पे actually Delhi is a capital city of India, ठीक है, और यहाँ पे लाइट जो है ट्वेंटी फोर आवर्स आती है, और अगर एक छोटा सा भी प्रॉब्लम होता है, मुझे ये चीज़ उनकी बहुत अच्छी लगती है। मैं पर्सनली कहना चाहूँगी कि रात के अगर बारह बजे भी लाइट डिसकनेक्ट होती है तो उनकी एक कंप्लेंट पे ही लाइट आफ्टर फाइव मिनट्स वो लोग डिसॉल्व करके जाते हैं उस प्रॉब्लम को।
आ जाते हैं।
वो मुझे बहुत बेस्ट लगता है।
और
आज तक किसी की गवर्नमेंट पे ऐसा हुआ ही नहीं था उससे पहले।
चौबीस घंटे बिजली, पावर कट नहीं लगना, और बिजली का बिल पे क्या कहोगी?
लाइट के बिल पे भी यही कहेंगे कि उन्होंने बहुत अच्छा किया हुआ है कि टू हंड्रेड यूनिट से जितना भी बिलो आता है तो वो अपने ऊपर डिपेंड है कि आप लोग कितना उसको।
लेकिन जरूरतमंद के लिए मुफ्त है।
हाँ, ज़रूरतमंद के लिए बहुत अच्छा है। आज तक मैं बोल तो रही हूँ, हिस्ट्री में ऐसा कोई लीडर नहीं हुआ कि उनके जैसा कोई करके जाए।
अगर अरविंद केजरीवाल से कुछ कहना चाहो बिजली को लेके तो क्या कहोगे?
लाइट को लेके सिर्फ इतना ही कहना चाहेंगे कि जो भी है, आपने नीडी लोगों के बारे में सोचा। ये जो दुनिया बोलती है कि लाइक फ्री का फ्री का सबको खाने की आदत है, तो ऐसा कुछ नहीं होता। आ, कुछ लोग गरीब भी होते हैं, अमीर भी होते हैं, ऐसे ही सबके लिए सोचना चाहिए। ज़रूरी नहीं है सिर्फ फ्री का ही होता।
अगर केजरीवाल की सभी सुविधाओं की बात कर लें और कभी उनसे मुलाकात करना चाहो या उनको कुछ अपना मैसेज देना चाहो तो क्या कहोगे?
हाँ, मैं उनसे बात करना चाहूँगी और सिर्फ यही मैसेज देना चाहूँगी कि आप जो कर रहे हो बहुत अच्छा कर रहे हो। और ये जो सब बोलते हैं करप्शन एंड ऑल, सब करप्शन, आगे भी मैं ये सुविधा चाहूँगी और जितना भी है सब बहुत अच्छा, मुझे बहुत अच्छा लगा उनका।
आगे भी ये सुविधाएं चाहती हो? अच्छा लगा।
हाँ।
चलिए, आप क्या कहना चाहेंगी जो बात आप कह रही थी कि देवता है, भगवान है?
तो वो भगवान ही है गरीबों के लिए। तो जब गरीबों की सहायता कर रहे हैं तो वो भगवान है।
हाँ
सबसे ज़्यादा तो गरीबों को ये सब कुछ अच्छा लग रहा है। बेचारे की कमाई है दस हज़ार, उसमें क्या क्या करेंगे वो?
हाँ,
बिल भरेंगे या क्या करेंगे?
अब वो दो सौ रुपये में
उसके लिए तो वो अच्छा ही है ना। कम से कम भी अगर चौबीसों घंटे लाइट आ रही है तो उसमें भी वो दो तीन हज़ार रुपये अगर बिल देंगे तो खाएंगे क्या? तो गरीबों के लिए तो ये सबसे बढ़िया देवता ही है, और क्या चीज़ है।
देवता है, बहुत बड़ी बात होती है देवता से तुलना करना।
हाँ जी, अजी हम तो चाहते हैं वो आए, हम तो ये चाहते हैं कि वो केजरीवाल जी आए।
लाने वाली तो आप लोग हैं।
हम हैं, हम तो हमारी वोट केजरीवाल को ही जाएगी,
अच्छा,
जाती है हमारे,
अब भी जाती है और जाएगी भी आगे।
पक्का। कभी किसी और ने सोचा था कि चौबीस घंटे बिजली दें और बिजली मुफ्त दें?
किसी और की तो मैं नहीं कह सकती, पर हम तो ये कहते हैं कि लाइट बहुत अच्छी आ रही है और चौबीसों घंटे आ रही है, कोई कट नहीं लगता, कोई कुछ नहीं लगता, और फिर भी जीरो है।
यही चाहते हैं हम तो, बस यही चाहते हैं।
और यही चाहते हैं कि उनको आना चाहिए।
किसी और सरकार ने ला किया था ऐसा?
कभी नहीं किया, कभी नहीं,
नहीं, किसी ने नहीं किया।
हाँ?
कभी नहीं।
कब, कितने साल से आप यहाँ रह रही हैं?
मैं मैं चालीस साल हो गई यहाँ।
चालीस साल में कई सरकारें दिल्ली में आई और दिल्ली से गई। किसी हाँ, सबसे बेहतरीन ये सरकार है।
बेहतरीन ये सबसे बेहतरीन ये सरकार थी।
हाँ जी है, मैं तो जन्म ही मेरा यहीं से हुआ है।
आप कितने साल से हैं? अच्छा, जन्म ही, तब तो आपने बहुत राजनीति सरकारें देखी होंगी। सब सरकारों से तुलना की जाए तो क्या कहेंगे?
सबसे नंबर वन पे हैं केजरीवाल जी।
नंबर वन केजरीवाल जी।
हाँ जी, जब से हमने होश संभाला है तब से हम तो यही चाहते हैं कि सबसे नंबर वन पे केजरीवाल जी हैं।
कभी हुई
ऐसे कभी नहीं सोचा था कि ऐसे हो जाएगा।
अच्छा, सपना आप कह रही थी कि आपने सपने में सोचा था ऐसा,
मैंने ये कहा कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि हो गया।
जो सपने में भी नहीं सोचा वो हकीकत हो गया। हाँ, कुछ कहेंगे केजरीवाल के लिए?
हकीकत केजरीवाल के लिए यही कहूँगी कि अब भी वो आए और आगे भी वही बने रहे, आते रहे, अच्छा
आते रहे।
आगे आ जाओ, आगे।
रहो।
यही कहेंगे कि वो उन्हें फिर से आना चाहिए और इससे अच्छे स्कीम्स और लाने चाहिए और जितना भी हो सके पब्लिक के बारे में मतलब सोचे, और इनके जैसा नेता ही नेता नेता की ही इंडिया को ज़रूरत है।
वो हमारे बारे में सोचेंगे, हम उनके बारे में सोचेंगे।
मतलब केजरीवाल जैसा ही नेता चाहिए।
चाहिए, क्योंकि वो इतने एजुकेटेड भी हैं, वो लोगों की प्रॉब्लम को समझते भी हैं सब कुछ, तभी तो लोग उनको इतना पसंद कर रहे हैं ना।
चाहिए, मानते हैं जब तो उन्हें मानते हैं।
आप मानती हैं?
हाँ, मैं तो पक्का मानती हूँ, पक्का मान
पक्का वाला, कच्चा वाला नहीं,
नहीं,
नहीं
आप पक्का वाला? पक्का वाला।
हाँ जी, सब पक्के वाले।
अगर कभी मिलेंगी तो क्या कहना चाहेंगी? यही कहेंगे।
हम तो सबसे बड़े हाथ जोड़ के पहले उनसे कहेंगे कि आप यहाँ पे जमे रहो दिल्ली के अंदर, हमें सब चीज़ों की सुविधा मिल रही है तो हम क्यों नहीं चाहेंगे उनको।
हाँ, कभी सोचा था कि ऐसा भी नेता होगा?
नहीं, कभी नहीं सोचा था।
और केजरीवाल के अलावा किसी और नेता को भगवान माना आपने?
नहीं,
हम तो नहीं मानते,
कोई देवता नहीं है,
हम नहीं मानते, किसी ने कुछ करा ही नहीं है तो हम मानेंगे
बस देवता अरविंद केजरीवाल है।
बस हमारे लिए भी यही रहेंगे, तब तक वो रहेंगे तब तक वो ही है हमारे लिए, वो और आएंगे तो वो नहीं है।
नहीं है।
बस।
चलिए और लोगों से पूछते हैं, इधर आइए, क्या कह रही हैं?
आएंगे तो जब जब हम लाएंगे, हम तो किसी को लाएंगे नहीं, हम तो लाएंगे नहीं।
अच्छा, आप लाएंगी नहीं किसी और को, केजरीवाल को ही लाएंगी?
बेईमानी से कोई आए तो कह नहीं सकते, अगर बेईमानी से आता है तो कुछ कह नहीं सकते, है ना।
हाँ, और ईमानदारी से नहीं लाएंगी, किसी को नहीं लेके आएंगे।
ईमानदारी से नहीं लाएंगे, किसी को नहीं लाएंगे।
क्या ऐसा और काम किया केजरीवाल ने?
क्यों? सभी कुछ किया है, बिजली है, पानी है, स्कूल है, हॉस्पिटल है, हैं, बस हैं, सभी कुछ है।
चलिए, तो देखिए ये लोगों का कहना है कि बिजली चौबीस घंटे आती है और बिजली के बिल कहीं पर दस तो कहीं पर जीरो आते हैं। इसका ये प्रमाण भी है। कोई अरविंद केजरीवाल को देवता तो कोई अरविंद केजरीवाल को भगवान कह रहा है और कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि अरविंद केजरीवाल ही आए, क्योंकि जो सुविधाएं अरविंद केजरीवाल ने दी है, aam aadmi party की सरकार ने दी है, वो अब तक किसी और सरकार ने नहीं दी है। कईयों ने तो बाकी सरकारों को चोर तक कह दिया और अरविंद केजरीवाल को नंबर वन बना दिया। लेकिन ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि आखिर जनता जनार्दन किसे चुनती है। और ये मुफ्त की जो रेवड़ी की बात कही जाती है, ये मुफ्त की रेवड़ी जनता कितनी गुड़ के साथ, तिल के साथ और घी के साथ खा करके खुश होती है और किस तरीके से अपना समर्थन देती है। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र के साथ मैं कंचन अरोड़ा, दिल्ली, हिंदी खबर।